तो आप सभी लोगों का स्वागत है। मोबाइल को कर लेना है। पोर्ट्रेट मोड से हटा के, सेल्फी मोड से हटा के पोर्ट्रेट मोड में ले आना है या तो लेटा देना है और खुद लेटे हैं तो उठ जाना है, क्योंकि लेटे हुए आदमी के जो दिमाग में है ना वो विद्या का प्रवेश नहीं हो पाएगा। वहां पे पायल आरती ऐसा कुछ प्रवेश करता है बोलते हैं। एक संत हैं जो बता रहे थे, पर मैं आगे नहीं बताऊंगा। आप लोग का स्वागत करना चाहूंगा आज की special training for boost your business KTS system में की टू सक्सेस, सफलता की चाबी, ऐसा हमारे सिस्टम का नाम है। तो आगे चलते हैं। कुछ लाइन अपने आप को गर्म करना है। मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है और डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में, लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। जी अभी बहुत सारे पार्टनर आएंगे, देखना कुछ देर बाद, है ना, थोड़ा सा मुश्किल आएगा और गायब। तो मुश्किलों से भाग जाना एकदम आसान है। हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है, सभी को पता है, लेकिन डरने वालों को मिलता नहीं कुछ भी जिंदगी में और लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। मतलब जो कोशिश लगातार करेगा उसी को कुछ मिल सकता है। आगे चलते हैं। एक शानदार कहानी है और ये हमारे जीवन से जुड़ी हुई है और ये एकदम हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल है। तो इसमें होता क्या है, नेटवर्क मार्केटिंग की बात है। एक शानदार एक इवेंट होने वाला रहता है, एक टीम का एक काम है। तो उनके जो अपलाइन रहते हैं उन्होंने एक व्यक्ति को बोला था कि आपको दिल्ली जाना है, वहां पर आपका इवेंट करना है करके। वो आदमी पूरा तैयार था, ठीक है सर वहां वाला इवेंट को मैं कर लूंगा। जैसे हमारे टीम में कई बार रहता है ना इवेंट की सीनियर लोग समय दिए रहते हैं कि यहाँ का इवेंट ये करेंगे, यहाँ की इवेंट ये करेंगे। इसी प्रकार से एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था और उस शख्स को जिम्मेदारी दिया गया था कि आपको जाना है और वहां इवेंट आपको लेना है, टीम अपना डेवलपमेंट करना है। तो टाइम फिक्स हो जाता है, लेकिन जिस दिन जाने का रहता है, जिस दिन जाने का रहता है, ट्रेन में बैठना रहता है, जाना रहता है, दूरी रहती है, कलकत्ता में रहता है इवेंट और ये दिल्ली के सीनियर होते हैं। तो इन्होंने अपने पार्टनर को वहां पर ऑर्गेनाइज करने के लिए बोला था, कलकत्ता जाना, इवेंट लेना और वहां पर टीम डेवलप करना है। सामने वाला एकदम रेडी था।
लेकिन एन टाइम पे जब जाने का था तो उसने फोन किया कि सर मैं नहीं जा पाऊंगा, मेरे घर में कुछ प्रॉब्लम्स आ गए हैं जिसके कारण मैं नहीं जा पाऊंगा, आप किसी और को भेज दो। तो ये जो सीनियर रहते हैं दूसरे पार्टनर को फोन करते हैं कि अमित आप कहाँ हो, तुरंत आओ। तो अमित समर्पण वाला आदमी था, तुरंत वो गाड़ी उठाया और कुछ लिए बिना अपना बैग पकड़ा और पहुंचा सीनियर के पास। सीनियर के पास जाने के बाद में सीनियर ने बोला आपको अभी के अभी कलकत्ता जाना है, वहां पर एक इवेंट है, वहां अपनी टीम को मिलना है और टीम डेवलपमेंट वहां करना है। अमित बोलता है ठीक है सर, यस सर, तुरंत निकलता है। लेकिन इसके स्ट्रगल का टाइम चल रहा था। अमित के पास क्या था, पैसे नहीं थे, पैसा नहीं था। सीनियर ने बोला तो उसने नहीं नहीं बोला, वो चल दिया, ट्रेन पकड़ा। वहां कलकत्ता में इसके कुछ दोस्त थे जो लोग पढ़ाई कर रहे थे, तैयारी कर रहे थे, तो उन लोगों से इसने बात किया और एक दोस्त रेडी हो गया, ठीक है यार आप मेरे रूम में आके रुक जाना, क्योंकि इसके पास सिर्फ चार और पांच सौ रुपया थे, जिससे होटल में नहीं रुक सकता था। होटल में रुकने के लिए पैसा नहीं था, तो अपने दोस्त तक पास रुकने का जुगाड़ किया। आठ दस दोस्त वहां पे पढ़ाई कर रहे थे, अलग अलग जगहों पे अलग अलग कोर्स कर रहे थे, लेकिन एक दोस्त था जिसने इसको सहारा दे दिया कि ठीक है आप मेरे रूम में आके रुक जाना, कोई दिक्कत नहीं है। और इसने अपने सभी दोस्तों को उस इवेंट में इनवाइट किया। वहां गया, अपने दोस्त तक साथ रुका और सभी लोगों को इनवाइट किया कि यार यहाँ एक शानदार प्रोग्राम है और मैं आया हुआ हूँ, आप लोग भी आना, जिससे हम लोग अच्छा कर सकते हैं। उस दोस्त ने भी वादा किया था जिसके पास ये रुका हुआ था, ठीक है यार मैं कोचिंग को ना क्लियर करने के बाद, कोचिंग क्लास था, कोचिंग से आने के बाद आता हूँ तेरे इवेंट में। तो ये रुका वहीं पे, सुबह हुआ तो उसका जो दोस्त था ना अपने कोचिंग सेंटर को चला गया कि ठीक है यार तू एक काम कर, तैयार हो जा, चाबी को यहीं छोड़ देना नीचे। लेकिन इससे ना अमित से एक मिस्टेक हो गया, एक गलती ये कर गया, क्योंकि ये कपड़ा लेके नहीं गया था। कपड़ा लेके नहीं गया था ना, तो अपने दोस्त का ना जीन्स पहन लिया। जीन्स को पहना, इवेंट में गया। इवेंट में जाने के बाद इसके कोई भी दोस्त वहां पर आए नहीं। ये इवेंट में शामिल हुआ, कोई भी जब नहीं आए तो एकदम ना मायूस हो गया। सभी लोग हो जाते हैं जब हम लोग इवेंट रखते हैं, वादा किए रहते हैं सीनियर से कि सर इतने लोग मैं लेके आने वाला हूँ, लेकिन जब कोई नहीं जाता है तो मायूस हो गया। अब ये इवेंट खत्म होने के बाद में उस दोस्त के रूम वापस नहीं गया।
इसको वापस जाना था, जीन्स पहन के आया था, लेकिन ये नहीं गया। मतलब इतना ज्यादा दुखी हो गया ये कि इतने सारे बोला था मैं अपने सर को क्या जवाब दूंगा, दोस्त लोग आए नहीं, ऐसा टाइप से एकदम दुखी हो जाता है। दुखी मन से ये रेलवे स्टेशन चला जाता है, लेकिन दोस्त तक घर नहीं जाता है। इसको उतने समय कुछ होश नहीं रहता है। कई बार रहता है ना, हमें कुछ समझ नहीं आता है, तो ऐसा ही इसके साथ हो जाता है। ट्रेन से वापस चला जाता है, लेकिन जो उसका दोस्त रहता है ना, इसके बड़े भाई भी जानता था और, और लोगों को जानता था, बाकी लोगों दोस्तों को। तो उस दोस्त ने बोला कि जो अमित था ना, वो मेरे पास आया था, तुम्हारा भाई मेरे जीन्स को चोरी करके ले गया है, चोरी करके ले गया है, ऐसा करके बोल देता है। तो उसका बड़ा भाई बोलता है मैं पहले ही मना कर रहा था, अभी चोरियां भी करने लगा है। और उसके पिताजी पुलिस में थे, पिताजी बता देता है कि अमित ऐसा ऐसा काम कर रहा है, अब तो ये चोरी भी करता है, कलकत्ता गया तो उसके यहाँ चोरी किया है, वो सबको बता रहा है। बाकी सभी दोस्तों को उसने बोल दिया कि अमित मेरे यहाँ आया था, रुका भी और मेरे जीन्स को चोरी करके चला गया। तो बाकी दोस्त लोग उसको फोन कर करके बोल रहे थे कि कैसे अमित तू उसका जीन्स चोरी कर लिया, कैसे अमित उसका जीन्स। अब ये एकदम ज्यादा दुखी, बहुत ज्यादा दुखी। अब सीनियर को क्या जवाब दे, लोग इसको चोर समझना चालू कर दिए हैं, दोस्त इसके चोर बोल रहे हैं, रिश्तेदार चोर बोल रहे हैं, करे तो करे क्या बेचारा। इवेंट खाली चला गया, सिर्फ एक मिस्टेक किया था, इवेंट में तो कोई आए नहीं, और इसने जीन्स बस उसका इस्तेमाल किया था। इसको चले जाना था, वापस छोड़ देना था, लेकिन कई बार आदमी समझ नहीं आता करे क्या, ज्यादा दुख हो गया। आप फैमिली वालों का भी सपोर्ट बंद, पिताजी पुलिस में थे ही, उन्होंने साफ बोल दिया कि बेटा मेरे दरवाजे पे आना नहीं है तेरे को, क्योंकि तू जो भी कर लेकिन मेरे दरवाजे पे आना मत। अब इसका स्ट्रगल लाइफ चल रहा था, पैसा था नहीं, करे तो करे क्या। तो इधर इधर जैसे तैसे काम चलते रहा। पिताजी की सपोर्ट बंद, भाई की सपोर्ट बंद, दोस्त यार लोग चोर समझना चालू कर दिए कि अमित जो है ऐसा ऐसा करता है करके। करे तो करे क्या ये आदमी, उस शहर को छोड़ के दूसरे शहर में सीनियर की मदद से इधर इधर काम को करते रहा। एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल बीत गया, ये अपने घर नहीं गया, किसी से जान पहचान वालों से नहीं रहा, लेकिन कोल्ड कॉलिंग्स में काम करते रहा, अपने आप को डेवलप करते रहा, क्योंकि दुखी बहुत ज्यादा हो गया था और ऐसे कंडीशन में अपने आप को संभालना मुश्किल रहता है।
कुछ साल बाद, पाँच साल बाद उसी दिल्ली में एक दोस्त तक साथ है बैठा बैठा था, बातचीत कर रहा था काम के सिलसिले में। तो वही दोस्त जो कलकत्ता वाला था, चर्चा चल ही रही थी और वो ना गुजरा। जैसे ही गुजरा, गुजरने के बाद इसने देखा, यार ये तो वही दोस्त है अपना जो मेरे को सहारा दिया था। आवाज लगाई अमित ने कि भाई करके, तो रुका। रुकने के बाद में तब तक ये आदमी अपने आप को इतना डेवलप कर लिया था कि इसके पास में एक वरना गाड़ी थी। वरना कार से बैठाया और शॉपिंग मॉल पे लेके गया। दो तीन शॉपिंग मॉल पे गया, बड़ी बड़ी शॉपिंग मॉल पे, और इसने पंद्रह जीन्स खरीदे। पंद्रह ठो जीन्स खरीदा, ब्रांडेड जीन्स, जिसकी कीमत चौवन हजार रुपया थी। चौवन हजार रुपया पे किया और जीन्स को खरीदा और उस दोस्त को बोला कि यार तू रहता कहाँ है, जॉब कहाँ चल रहा है तेरा? तो उसको बोला चल मैं ड्रॉप कर देता हूँ, छोड़ देता हूँ तेरे को। छोड़ने के लिए घर गया उसके, और जब उतरा तो इसने रोका कि भाई ये जो जीन्स लिया हूँ ना मैं तुम्हारे लिए लिया हूँ, आपके लिए है ये, तेरह पंद्रह पंद्रह जीन्स मैंने आपके लिए लिया है और आप ही के वजह से मैं यहाँ पर हूँ। अगर उस दिन आप मेरे चोर नहीं बोले रहते ना तो मैं यहाँ नहीं रहता। उस आदमी को अपने आप पे बहुत पछतावा होता है, बहुत ज्यादा मतलब फीलिंग करता है वो कि यार मेरे को ऐसा नहीं करना था, लेकिन इसने धन्यवाद बोला और जीन्स को पकड़ाया और उसके सैलरी से तीन गुना ज्यादा के नए जीन्स था। तो इस प्रकार से हमारे साथ बहुत बार कांड होते रहते हैं कि हम करना अच्छा चाहते हैं, लेकिन अनजाने में लोग हमको कुछ का कुछ बोल देते हैं। और बोला जाता है कि नदी जब किनारा छोड़ देती है, नदी जब किनारा छोड़ देती है तब राह की चट्टाने तक तोड़ देती है। और बात छोटी सी भी अगर चुभ जाए दिल में तो जिंदगी के रास्तों को मोड़ देती है। जी ये वही अमित था जिसको एक टाइम पे उसके सारे दोस्तों ने, रिश्तेदारों ने चोर का एक धुतकार दिया था, लेकिन बात इसके दिल में चुभ गई, बात इसके दिल में लग गई और इसने जिंदगी के रास्ते को मोड़ के कर दिखाया ऐसा कि उस आदमी को पांच साल बाद पूरा पछतावा होने लग गया। तो क्या आपके पास भी ये है? आपके पास में भी ऐसा हो सकता है, आपके साथ भी हो सकता है कि आप जब लोगों को प्रेजेंट करो तो लोग आपको कुछ का कुछ बोल देंगे, लेकिन उसको अन्यथा नहीं बल्कि राइट दिशा में मोड़ना है। तो आगे चलते हैं, उसके लिए हमें क्या करना होगा। और बोला जाता है प्रयास छोटा ही सही लेकिन लगातार होना चाहिए। प्रयास छोटा ही सही लेकिन लगातार होना चाहिए, क्योंकि बारिश की जो छोटी बूंदें होना नदी के बड़ा बहाव बन जाती हैं।
और ये है उस कहानी के ऊपर शानदार एक बात है कि सोच को बदलो तो सितारे बदल जाएँगे और नजर को बदलो नजारे बदल जाएँगे। और कश्तियाँ बदलने की जरूरत नहीं है, दिशाओं को बदलो किनारे बदल जाएँगे। जी, उस टाइम तो आदमी सोच सकता था कि मुझे ऐसा ऐसा कर रहे हैं तो अब मैं कुछ नहीं कर सकता जीवन में, लेकिन उसने सोच को ही बदल दिया और सितारे बदल गए, देखने का नजरिया बदल दिया, नजारे बदल गए, और काम को नहीं बदला, है ना, काम को नहीं बदला, उसी काम को लगातार किया और किनारे बदल के दिखा दिया। तो आज का जो ट्रेनिंग सेशन है पावर ऑफ Consistancy, निरंतरता की शक्ति, निरंतरता की शक्ति, Consistancy. उसने लगातार लगातार क्या किया, अमित ने काम किया अपने ऊपर, अपने सीनियर के ऊपर जैसे समर्पण था, कंटिन्यू सीनियर की बातों को फॉलो किया और पाँच साल बाद सभी को साबित करके दिखाया कि नहीं, आप जो बोल रहे थे वो गलत था। तो पावर ऑफ Consistancy के ऊपर हम आज बात करने वाले हैं और ये है power of consistency. Dashrath Manjhi sir की जो कहानी है पावर ऑफ Consistancy के ऊपर एकदम परफेक्ट है, क्योंकि एक छीनी और हथौड़े से उस टाइम पे जेसीबी का आविष्कार नहीं हुआ था, हो गया था मेरे को पता नहीं, लेकिन छीनी और हथौड़ी बस से लगातार 22 साल तक, जी लगातार 22 साल तक तोड़ते रहा, तोड़ते रहा, तोड़ते रहा, तोड़ते रहा। स्टार्टिंग में लोगों ने बोला कि पागल है क्या, इतने बड़े पहाड़ को तोड़ देगा, लेकिन ये लगातार अपने काम पे फोकस रहा, कंटिन्यू करते रहा, करते रहा, करते रहा और 55 किलोमीटर के जो पहाड़ को रास्ता बना के दिखाया। और आज पूरे दुनिया में बार बार इसको ना, ऐसा कोई मंथ नहीं है जाना हमारे training के अंदर इसका नाम नहीं आता होगा, या और जितने सारे भी training हैं कोई भी सिस्टम का रहे, दशरथ मांझी का नाम ना है ऐसा नहीं है। 22 साल तक कोई पेमेंट नहीं दे रहा था, कोई मोटिवेट नहीं कर रहा था, कोई सेमिनार अटेंड नहीं कर रहा था। समझना है, हम DMPL में है, अगर पांच दिन पैसा नहीं बना था, सर मोर तो पैसा नहीं आते, आई तब कुछ करूं, हमारा तो पैसा आ ही नहीं रहा सर। इस व्यक्ति को कोई पैसा नहीं दे रहा था, कोई मोटिवेट नहीं कर रहा था, लेकिन ये लगातार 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 तोड़ते रहा, तोड़ते रहा, तोड़ते रहा। कोई पेमेंट नहीं चाहिए इसको, कोई मोटिवेशन नहीं, कोई नाम का लगाव नहीं था, अपने काम के ऊपर फोकस किया लगातार लगातार 22 साल तक, बिना किसी पेमेंट के, बिना किसी रिवार्ड के, बिना किसी मोटिवेशन के कंटिन्यू काम को करते रहा करते रहा छीने और हथौड़ी से, और लगातार 22 साल तक तोड़ने के बाद में आज न जाने 2200 साल तक कहानी बताया जाएगा। तो इससे समझ आता है कि जो हम काम करें इससे मुश्किल है क्या? DMPL में इनविटेशन करना मुश्किल है क्या? पहाड़ तोड़ना है क्या हमको? नहीं करना है, लगातार करना पड़ेगा। और रास्ते को बनाया, द माउंटेन मैन के नाम से पिक्चर आ गया है, मूवी बनाया जा चुका है। आज ये आदमी नहीं है लेकिन इसका नाम है। बोलते हैं ना, दुनिया हम आए हैं खाली हाथ और जाएंगे भी खाली हाथ। तो जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। जी, इन्होंने एक शानदार कोटेशन दिया कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। अब बहुत बड़े दंगल चलेगा रे तोरा हमरा, क्योंकि ये बिहार के थे इसलिए भोजपुरी भाषा में दिए, छत्तीसगढ़ में रहते तो अलग वाला दिए रहते। तो इनसे हमें समझना है, सीख लेना है, किसी भी चीज को Consistancy करने से पहाड़ भी हमारे सामने कुछ नहीं है। उसके बाद लगातार के ऊपर मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर हमें डॉक्टर बनना है, डॉक्टर बनना है और ये डॉक्टर बनने वाला आदमी तीन सेमेस्टर पढ़ाई करने के बाद बोले कि सर अभी तो मैं छठी में जाने वाला हूँ, चौथे सेमेस्टर में शादी में जाना है करके, क्या ये डॉक्टर बन सकता है? क्या नर्स बनना है जिनको दो साल कोर्स कंप्लीट कर ले और तीसरे साल बोले कि अभी तो मैं घूमने के लिए जाना है, बर्थडे मनाने के जाना है। या आईएएस जो बनते हैं, क्या एक साल पढ़ाई कर ले उसके बाद बन जाएगा? Consistancy लगातार ये सालों साल तक तैयारी करते हैं। और बताया जाता है कि जब एमबीबीएस की पढ़ाई किया जाता है पांच साल तक वो आदमी शादी और छठी कभी नहीं देखता, बहाना नहीं देता है, लगातार कंटिन्यू पढ़ाई के ऊपर ध्यान देता है, प्रैक्टिकल करता है, ऑपरेशन करता है, सीखने पे फोकस करता है, कंटिन्यू कंटिन्यू पांच साल तक करता है। पांच साल पढ़ाई करने के बाद आता है और इधर दूर से देख के बोलता है कि भैया अब इतना जमा करना पड़ेगा। आईएएस बनना है, अगर हमें आईएएस बनना है तो क्या एक साल दो साल की पढ़ाई करने के बाद तीसरा जैसे ही आए साल शादी करने सर मेरे को बोल दे, क्या बन पाएगा आईएएस? नहीं बन सकता।
लगातार Consistancy अपने गोल के ऊपर फोकस रखते हैं और दिन और रात पीएससी पढ़ाई करने वाले लोग बोलते हैं कि हमको सर चौदह घंटा पढ़ना पड़ता है। कई लोगों से मिला चौदह घंटा पढ़ते हैं सर बोलता है तो सोते कब हो यार? सोते कब हो? क्या उसके बाद भी गारंटी है कि आप बन ही जाओगे? कोई गारंटी नहीं है। लेकिन पर भी कई सालों से वो पांच पांच दस दस साल से पढ़ाई कर रहे हैं, पांच पांच दस दस घंटा, चौदह घंटा नहीं पढ़ते होंगे लेकिन आठ से सात घंटा पढ़ते होंगे। आईएएस बनने के बाद क्या लाइफ एंजॉय करेंगे? तो क्या हमारा जो काम है, जिस सिस्टम हम लोग आए हैं, इनसे मुश्किल है? इसको समझना है, Consistancy किसी भी चीज को पाने के लिए हमें करना पड़ेगा। उसके बाद में है नीरज चोपड़ा, नाम सभी सुने होंगे, मीराबाई चानू है, हिमा दास है। नीरज चोपड़ा चौदह साल, जी चौदह साल तक प्रैक्टिस करते रहे, करते रहे, करते रहे, करते रहे, करते रहे और कर करके एक दिन आया कि उन्होंने मेडल जीता, नंबर वन आके दिखाया। कितने साल लगा? चौदह साल। लेकिन हमारे बीच में कुछ महानुभाव रहते हैं, वो चौदह दिन भी नहीं टिकते हैं, चौदह दिन में डायमंड बन जाएंगे सोचते हैं। सीखा कुछ नहीं है, देखा कुछ नहीं है, प्रैक्टिकल कुछ किया नहीं है और बनना चाह रहा है डायमंड और लाखों रुपया की इनकम। तो जब ये इनमें से कोई भी व्यक्ति एक दिन में, दो दिन में, चार दिन में नहीं बना, एक साल, दो साल, चौदह साल, सोचो यार किस टाइप का मोटिवेशन रहा होगा। चलो पहाड़ तोड़ने वाला बीवी के प्यार में पागल था, मानते हैं, है ना, लेकिन ये नीरज चोपड़ा जो है चौदह साल तक प्रैक्टिस किया और एक दिन ऐसा आया कि जब ये विनर बना, चौदह करोड़ से ज्यादा का इनाम मिला है। चौदह साल तक प्रैक्टिस किया, जब ये विनर बना, लगातार Consistancy अपने काम को अच्छा बनाते गया, बनाते गया, सीखते गया, प्रैक्टिस करते गया, करते गया, करते गया। पुणे में इस व्यक्ति के नाम से स्टेडियम बना है बोलते हैं। जब ये जीत गया ना तो पुणे में चोपड़ा स्टेडियम बनाया गया। आज ये टाटा आईजी का ब्रांड एम्बेसडर है। कब? जब ये चौदह साल निरंतर लगा रहा तब। एक दो साल बाद बोलता है यार मेरे से नहीं जा सकता ज्यादा दूर, क्या कभी बन पाता? यहाँ पर हिमा दास है, असम की रहने वाली है, लगातार पाँच साल तक ना रनिंग किया, लगातार पाँच साल तक रनिंग किया और स्टेट, नेशनल, इंटरनेशनल, जब ये लगातार प्रैक्टिस की पाँच सालों तक दौड़ना बिना किसी पेमेंट के। <laughs> बिना किसी पेमेंट के, खास बात यह है बिना किसी पैसे के इन्होंने रनिंग को जारी रखा, बिना किसी मेडल के, बिना किसी रिकॉग्निशन के, ऐसा कुछ भी नहीं था। सिर्फ और सिर्फ एक जुनून था कि मेरे को इंटरनेशनल एथलेटिक्स बनना है, बनना है, बनना है, बनना है। उसके पीछे नहीं था कि आप बन जाओगे तो करोड़ों रुपया आपको मिलने वाला है। जुनून था कि मेरे को ऐसा करना है। बोला जाता है जिनके पास प्रोटीन पाउडर के पैसे नहीं हुआ करते थे, जूता नहीं हुआ करते थे, जो जूता लेना था नहीं हुआ करता था, आज उसी एडिडास के ब्रांड एम्बेसडर है। क्या चीज है ये? हिमा दास ब्रांड एम्बेसडर है एडिडास का, करोड़ों का इनको पेमेंट आता है। गवर्नमेंट जॉब में इनको एक लाख की सर्विस मिला हुआ है। कब? जब इसने पाँच साल तक लगातार एक ही चीज पे फोकस किया कि मुझे एथलेटिक्स में नंबर वन आना है। चोपड़ा ने चौदह साल किया, हिमा दास ने पाँच साल किया। पाँच साल तक बिना किसी पेमेंट के, बिना किसी मोटिवेशन के, बिना किसी रिकॉग्निशन के। तो क्या आप में ऐसी शक्ति है कि सर एक साल तक भी नहीं आएगा DMPL तब भी नहीं भटकने वाले, जो मेरा कोच बोलेगा वही करूँगा। सब चीज बैलेंस किया, जो करना पड़ेगा वो सब किया इन्होंने। जैसा खाना खाना पड़ता है वैसा ही खाना खाया, जितने बजे उठना पड़ता है उतने बजे ही उठा। ऐसा तो नहीं है कि आज नहीं है सर इच्छा तो नहीं रनिंग करने वाले, पाँच साल बाद होने वाला है ना ओलंपिक, उस समय दौड़ लेंगे। इन्होंने अपने कोच को बराबर फॉलो किया, लगातार प्रैक्टिस किया और कर दिखाया कि आज हजारों लोगों के ऊपर राज कर रहे हैं। उसके बाद में शानदार एक और कहानी है कि चाइनीज बम्बू होता है, चाइना में एक बाँस पाया जाता है जिसको लगाया जाता है पहले, लेकिन वो एक साल तक उसका कुछ पीक ही नहीं फूटता है, मतलब अंकुर तक ऊपर नहीं निकलता है जमीन के। दो साल हो जाता है, पानी डालना पड़ता है, खाद डालना पड़ता है, लेकिन वो बाहर दिखाई नहीं देता है। लोग सोचते हैं कि यार ये पागल तो नहीं हो गया, क्या चीज की खेती कर रहा है। पहले गड्ढा खुदवाया, फिर उसमें कुछ डाला, फिर खाद भी डाल रहा है, पानी भी डाल रहा है, लेकिन इसमें तो कुछ आ ही नहीं रहा है। तीन साल हो जाता है, कुछ आ ही नहीं रहा है। लेकिन जब चौथा साल आता है तो बड़े बड़े पेड़ एक ही साल में, तीन साल तक ऊपर दिखाई नहीं देता है, लेकिन चौथे साल जब आता है तो चौथा साल में सिर्फ और सिर्फ चार महीना बाद गगनचुंबी बांस वहां पे पैदा हो जाते हैं। और इसकी खासियत होता है कि पहले तीन साल है ना जड़ बनाता है बोलते हैं, नीचे की ओर जाता है, और जब चौथा वर्ष आता है तब ये ऊपर की ओर जाता है। तो लगातार किसान ने मेहनत किया, लगातार पानी खाद सब चीज देते रहा, जड़ इसका मजबूत बनते रहा, और चौथे साल जब आया तो ऐसा आया कि लोग देखने के लिए जाते हैं। तो ये है लगातार की पावर, लगातार किसी भी चीज करते हैं तो ऐसा रिजल्ट आता है। और बोला जाता है सब्र कर बंदे मुश्किल हालात भी बदल जाएंगे, सब्र कर बंदे मुश्किल हालात भी बदल जाएंगे, आज जो तुझ पर हंसते हैं कल तुझे देखते रह जाएंगे। जी, बहुत सारा आप कहानी सुने हैं जो लगातार प्रयास किया, आज लोग देखते रहते हैं उनको। और इसके लिए लगातार हमें चलने के लिए क्या चाहिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना पड़ेगा। जिम्मेदारी सिर्फ लेना नहीं है, निभाना भी पड़ेगा। सोचने बस से हो जाएगा क्या, जिम्मेदारी को निभाना भी है हमें। और जिंदगी में अगर कठिनाइयां आए तो उदास मत होना, बस यह याद रखना कि मुश्किल रोल अच्छे एक्टर को मिलता है। अगर लोग आपका मजाक बना रहे हैं मतलब आपके अंदर वो क्वालिटी है। अगर आपके साथ लोग नहीं काम कर रहे हैं तो आपके अंदर वो क्वालिटी है। जितना भी मुश्किल आ रहा है समझना है कि अच्छा जो रोल है, मुश्किल जो रोल रहते हैं ना, मुकैम्बो खुश हुआ वाला है ना, आता है ना, मुकैम्बो खुश हुआ, रिश्ते में तो हम तुम्हारे संबंधी लगते हैं, जो डायलॉग्स हैं वो एक अच्छे एक्टर को ही दिया जाता है। तो अगर मुश्किलें आ रही हैं आपके जीवन में तो समझना है कि आपके पास वो क्वालिटी है, भगवान आपको उस लायक समझता है। और जिम्मेदारी एक ऐसी चीज है जो कभी दी नहीं जाती, केवल ली जाती है। तो जिम्मेदारी अगर लेंगे तो मुश्किल आएगा। और ये है, जिंदगी तो अपने दम पर जी जाती है, जिंदगी तो अपने दम पर जी जाती है, दूसरों के कंधों पर तो सिर्फ जनाजे उठा करते हैं। भगत सिंह ने कहा था, मैं नहीं बोल रहा हूं, भगत सिंह ने बोला था ऐसा, क्योंकि बहुत सारे हमारे साथ में लोग रहते हैं जो हमेशा दूसरे को बोलते रहते हैं, सीनियर ऐसा नहीं है, जूनियर ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं, वो नहीं, ऐसा नहीं। तो यहाँ पर बताया गया है, भगत सिंह ने बोला है, उसको हमें समझना है। और रूल्स ऑफ सक्सेस, अगर हम अपने लक्ष्य को पाना चाह रहे हैं तो उसके लिए एक रूल्स है, कीप एजुकेशन योर सेल्फ। हमेशा लर्निंग के मूड में रखना है, सीखते रहना है। और अब बात आती है, इतने सारे चीज हमने सीखा, देखा, लोगों के बारे में जाना, तो आखिर मैंने इस काम को शुरू क्यों किया है, आखिर मैंने इस काम को क्यों शुरू किया है, इस चीज को जानना है।
वाई? तो कारण रहता है कि हम सभी लोग कहीं ना कहीं एक सपना लेके आए हैं कि अच्छा पैसा है, अच्छा घर रहे, अच्छी गाड़ी रहे और हॉलीडेज भी रहे। ये सारा चीज आदमी का सपना रहता है। तो अपने सपने को लिख लें, जितने भी नए लोग हैं लिख लें कि आप क्यों आए हो और आज आप वह सपना देख रहे हो जो आपने कभी नहीं देखा है। जी, इससे पहले हमने कभी नहीं देखा था यार कि लाखों रुपए इनकम में जा सकते हैं। तो आपको आज वह करना पड़ेगा जो आपने कभी नहीं किया है। अब क्या किया है आगे पता चलेगा आपने क्या नहीं किया अभी तक। नेटवर्क मार्केटिंग को कैसे करें, आपने इससे पहले किया या नहीं किया, लेकिन अब हमें करना क्या है नेटवर्क मार्केटिंग में। हंड्रेड परसेंट अगर सक्सेस चाहिए तो नब्बे परसेंट एक्साइटमेंट, आठ परसेंट टेक्निक और दो परसेंट फाइन ट्यूनिंग। दो परसेंट आपसी संवाद, अपने एक्टिव ग्रोइंग अपलाइन से बात करना है बिजनेस के विषय में और अपने न्यू पार्टनर से बात करना है और उनकी मदद करना है। उसके बाद में जैसा जैसा अपलाइन कहेगा वैसा वैसा डाउनलाइन नहीं करने वाला। हमारे खुद का गोल बना नहीं है, खुद हमने दस कारण लिखे नहीं है, खुद लिस्ट बनाए नहीं है और दूसरे को अगर ज्ञान देंगे करने वाला नहीं है। जैसा जैसा अपलाइन करेगा वैसा वैसा डाउनलाइन करेगा। जी, जैसा आप करोगे वैसा आपके डाउनलाइन करने वाले हैं। और उसके बाद आता है आठ परसेंट की टेक्निक। तो टेक्निक में करने के तरीके हैं, लिस्ट बनाना है, आमंत्रित करना है, प्लान दिखाना है और फीडबैक लेना और क्लोजिंग करना है। देख सकते हैं टेक्निक का शानदार उदाहरण है कि सीढ़ी से भी आप जा सकते हो दस मंजिल तक, लेकिन टेक्निक आगे है लिफ्ट। किसमें जल्दी पहुंचेंगे? लिफ्ट में अगर जाएँगे जल्दी पहुंचेंगे और दस मंजिल तक अगर सीढ़ियों से जाएँगे पहुंचेंगे लेकिन थोड़ा लेट लगेगा। तो लिस्ट बनाना है हमें बहुत करीबी लोगों का, थोड़े करीबी लोगों का, कभी कभार मिलने वाले लोगों का। बहुत करीबी लोग कौन है? जिनको हम शादियों में बर्थडे पार्टी में बुलाते हैं वो लोग हैं। थोड़े करीबी लोग जिनको शादी में आखिरी टाइम पे काट दिया जाता है। कभी कभार मिलने वाले लोग जिनको शादी में भी नहीं बुलाते हैं, जानते हैं लेकिन हर आदमी को हम शादी में नहीं बुलाते हैं। वो है कभी कभार मिलने वाले लोग जिनको दूर से नमस्कार। तो ऐसे सभी लोगों को, जितने भी लोगों को हम जानते हैं, सभी लोग का लिस्ट बनाना है, क्योंकि मकान बनाने से पहले हमें रॉ मटेरियल चाहिए ही चाहिए। कि ऐसा है गड्ढा खोदवा तो बाद में देखेंगे, पहले हमें रॉ मटेरियल लाना पड़ता है, जुगाड़ करना पड़ता है, पता करना पड़ता है, ड्राइंग बनाना पड़ता है, तब कहीं जाकर घर बनाना शुरू होता है। तो उसी प्रकार से इसमें लिस्ट बनाना हमारा एक रॉ मटेरियल है और जिसके पास जितना मटेरियल उसका बिल्डिंग उतना बड़ा बनाया जा सकता है। अब जिसके पास कम है, दस बोरी ही अगर सीमेंट है तो उसके हिसाब से वो मकान बना सकता है, जिसके पास एक हजार रहेगा उसके हिसाब से बनाएगा। तो आप देख लो कितना बड़ा बनाना चाहते हो।
अगर एक लाख में जाना है पाँच सौ से नीचे लिस्ट नहीं बनाना है। महीने के एक लाख चाहिए तो पाँच सौ चाहिए, महीने के दस हजार चाहिए तो सौ जन के लिस्ट बनाना है। तो जितना आप चाहते हो उतना आपको लिस्ट बनाना पड़ेगा। उसके बाद में इनडायरेक्ट इनविटेशन होगा, व्हाट्सएप स्टेटस मेंटेन करते हैं, रोज कमाए पैसे और कुछ कुछ इनकम स्टेटमेंट। ज्यादा स्टेटमेंट में नहीं लगाना, चार से पांच लगाना है। उसके बाद डायरेक्ट, क्योंकि ये बोनस है भाई, स्टेट स्टेटस देख के आपको कमेंट करे वो बोनस है, क्योंकि अच्छी चीजों को बोलने के लिए कोई नहीं बताएगा। जैसे मैंने कहानी बताया कि वही अमित जब उसने पंद्रह जीन्स दिलाए, क्या वो फोन करके बताया होगा कि आपके भाई ने मेरे पंद्रह जीन्स दिला दिया? क्या अपने दोस्तों को बताया होगा? नहीं बताया होगा, लेकिन उसने एक गलती की थी, उसको सबको बताया। तो वैसे ही ना, ये अच्छा चीज है, आदमी आपको जल्दी कमेंट नहीं करेगा, हमको नहीं करता है यार, <laughs> है ना। इतना देख रहा है कि साइकिल से लेके गाड़ी तक गया है, साइकिल से लेके गाड़ी तक गया है, कार भी लिया है, प्लाट भी लिया है, उसके बावजूद हमको नहीं बोलता है कि सर हमको काम करना है। बहुत कम लोग हैं, गिने चुने लोग जो बोलते हैं कि मेरे को काम करना है। नब्बे परसेंट आदमी सिर्फ स्टेटस देखते हैं, वो बोलते नहीं है। लेकिन मैं उनको बोल देता हूँ, क्योंकि जब पहले बताए थे हम तो क्या किया था, मना कर दिया था कि चल बे तू कितना करता है पहले देख, या तू कमा ले फिर बताना, ऐसा बोल के हमको मना किया था। तो अब किस मुंह से बेचारा बोले, डरता है, फिर आ गया ना ऐसे करके। तो उस कंडीशन में हमें उनको कॉल करना है, और मेरे दोस्त क्या हाल चाल है, कहाँ आना जाना हो रहा है, काम के विषय हम बात नहीं भी करोगे लेकिन वो बोलेगा कि यार काम सही नहीं चल रहा है, तब आप बोल सकते हो कि यार आप भी कर सकते हो, स्टार्ट करो, चलो मिल के करते हैं। उसके बाद डायरेक्ट इनविटेशन, डायरेक्ट इनविटेशन ही हमारा मुख्य चीज है, क्योंकि लगातार प्रैक्टिस यहीं से होने वाला है। कैसा रहेगा, फार्मूला लगा के हमें करना है, चाहे स्टूडेंट है, चाहे जॉब पर्सन, चाहे बिजनेसमैन। इसके लिए आप देख सकते हो जाके यूट्यूब चैनल में बहुत ही शानदार 20 से 25 मिनट के अंदर बताया गया हमारे great MD sir Saurabh Sahu sir के माध्यम से। एक एक पॉइंट नोटेड है और आप नोट्स बना के बैठ के इनविटेशन कर सकते हो, कैसा रहेगा फार्मूला लगा के। अब जब इनविटेशन होगा तो ऑल इंफॉर्मेशन जूम में ही देना है, क्योंकि माहौल में क्या होता है, मेला में जब हम जाते हैं तो वहां पर हम लोग नहीं पूछते हैं गरम क्या है, ठंडा क्या है, टेस्ट कैसा है, उधर सिर्फ ऑर्डर देते हैं क्योंकि भीड़ ज्यादा लगा रहता है।
लेकिन जब अकेला दुकान रहता तो क्या करते हैं हम लोग, गरम क्या है भैया, टेस्ट कैसा है, डाउट करते हैं। लेकिन मेले में नहीं करते हम लोग, भीड़ में नहीं करते हैं। शॉपिंग मॉल में जाने के बाद ना कोई आदमी नहीं बोलता है कि एक हजार रेट बोल रहा है तो सात सौ लगाओ भैया करके, सही है। लेकिन छोटे दुकान में जाके क्या करते हैं, एक हजार बोला तो पांच सौ लगाना, कम करने की हम कोशिश करते हैं। लेकिन वही चीज जब हम शॉपिंग मॉल में जाते हैं बिल्कुल रेट के तो डिस्कस ही नहीं करते हैं। तो सेम चीज आपके जो न्यू गेस्ट हैं, आप डायरेक्टली करोगे तो बहुत सारा सवाल करेगा, तो उससे ज्यादा बढ़िया है कि आप माहौल में लेके आओ। शाम के छह बजे जूम मीटिंग में हजार लोग रहते हैं, अगर वो कुछ भी बोलता है तो आप सीधा सवाल कर सकते हो, भाई हजार लोग कर रहे हैं यार, अकेले में करता ठीक है, हजार लोग कर रहे हैं, यूट्यूब में लोग देख रहे हैं, मतलब समझना है यहीं से। उसके बाद फॉलो अप करना पड़ता है, no follow up no result. Follow up करते समय स्वयं बात करना है पहले कि आपने जो जानकारी मैंने भेजा था पूरा देखा कि नहीं देखा, देखा बोलेगा। उसके बाद अपने सीनियर से बात करवाना है। अगर आप नए हो, नहीं आता है तो ध्यान में रखना है कि अपने ही घर के जो लोग रहते हैं ना, वो सम्मान करने वाले जल्दी नहीं रहते, ये नहीं मानते हैं जल्दी, वो लोग हमारे बातों को नहीं सुनते हैं। तो हमें वहां पर हाइट क्रिएट करते हुए अपने सीनियर से बातचीत करवा देना है। सीनियर को पता है, सीनियर के बारे में बताएंगे कि यार मैं जिनसे बात करवा रहा हूँ मेरे सीनियर सर हैं जो मेरे जैसे हजारों लोगों को गाइड करते हैं, और मैंने तुम्हारे लिए टाइम लिया है, फीडबैक देना रहता है हमको, है ना। डराना नहीं है, सीनियर से बात कर ले, फीडबैक के लिए कॉल है मेरे दोस्त, मैंने आपको सही सर्विस दिया कि नहीं दिया इसके लिए बता देना करके, और सीनियर के बारे में हाइड करना है। तो वहां पर सीनियर को पता है क्या बोलना है। आप फॉलो अप करना किस चीज का है, ड्रीम का, अपने सपने और उसके सपने। जी, जब आपने इनवाइट किया था तो उसने बताया था ना आपको कि पैसों की जरूरत है, तो उस चीज को लेके हमें फॉलो अप करना है। लिस्ट का हमें फॉलो अप करते रहना है अपने, और वर्क काम का और डाउनलाइन का, इसका भी हमें फॉलो अप करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सिर्फ इनविटेशन में फॉलो अप काम नहीं करेगा, आपके ड्रीम का लगातार पीछा करना है, लिस्ट को लगातार बढ़ाना है, वर्क को लगातार करना है, और डाउन, डाउनलाइन जो है उनको लगातार सहयोग करना है। और ये बोला जाता है कुछ लोगों के साथ ऐसा घटना होता है कि सर मैं एक महीना से काम कर रहा हूं लेकिन कुछ रिजल्ट नहीं आ रहा है। कितने लोग को बताए, पांच आदमी के एक दिन बता दिया था गलती से, उन्हीं पांच के लिए पचास बार सीनियर को बोल रहे सर आप बात कर लेना उनसे।
एक बार पाँच आदमी की इनवाइट कर दिया, उन्हीं पाँच के पीछे वो सात दिन तक पड़ा है और बोल रहा है रिज़ल्ट नहीं आ रहा है। तो ताश के पत्ते में ना भाई चार इक्का होता है, सभी को मालूम है, मैडम लोग को नहीं होगा भाई, वो लोग तो खेले नहीं है, है ना, लड़के लोग खेले हैं उनको पता होगा, मैडम लोग को नहीं मालूम है। तो बताया जा रहा है यहाँ पे कि जो ताश रहता है उसमें बावन पत्ते होते हैं और बावन में चार इक्के होते हैं। लेकिन अगर आज फेंक दें एक ठो, उसके बाद सात दिन बाद फेंके एक और, उसके बाद दो महीना बाद एक ठो और फेंक रहे हैं, बावन सप्ताह होता है, बावन बार में फेंकेंगे और हम चिल्ला रहे हैं कि इक्का नहीं मिल रहा है, इक्का नहीं मिल रहा है करके। तो गलती किसका है भाई? आपके पास तीन सौ लोगों का लिस्ट है, पाँच सौ लोगों का लिस्ट है, तो आप पांच ही आदमी में क्यों बैठे हो? पांच ही में आप क्यों ब्रेक हो? आपके टारगेट क्या है, लक्ष्य क्या है, गोल क्या है? तो वहां से बाहर निकलना है, जरूर मिलेगा। आप अपने तीन सौ लोगों को इनवाइट करके देखो सीनियर के साथ मिलके, अगर आपके साथ टीम नहीं बनेगा तो बताना। लेकिन हम मिस्टेक क्या कर रहे हैं, एक आज फेंक रहे हैं, फिर मोटिवेट किया सीनियर ने, भाई तू सपने के लिए आया था, भी बच्चों को ऐसा ऐसा करने के लिए आया था, फिर मोटिवेट होया, फिर वो आज पांच दस जन को बैठा दिया, फिर सीनियर के ऊपर चल रहा है, मैंने दस लोगों को इनवाइट किया, कुछ रिजल्ट नहीं आया। पूरे बावन तो फेंको पहले, उसके बाद नहीं आएगा दूसरा ताश की गड्डी देंगे जी, हो सकता है उस वाले में नहीं रहा होगा। तो और समझना है कि बावन पत्ते में चार इक्के मिलेंगे, तो यहाँ पर सभी की सभा एक इक्का नहीं रहता है, चार ही रहेगा, तो एट्टी ट्वेंटी का रूल्स काम करेगा। सौ लोग को बताएंगे तो हमारे साथ मात्र और मात्र बीस लोग काम करने वाले हैं, अस्सी लोग मना करेंगे, वो लोग बाद में आएंगे। और विजेता लोग बोलते हैं दोस्त, विजेता लोग बोलते हैं कुछ करना चाहिए, और हारने वाले बोलते हैं कुछ होना चाहिए। तो डिसाइड कर लेना है कौन लाइन में खड़े होने वाले हैं, विजेता वाले लाइन में या नीचे वाले में, या आप अपलाइन हो, ध्यान रखना है कुछ होना चाहिए अगर बोल रहे हैं तो अभी हारने वाले लाइन में खड़ा है, उसको विजेता वाले लाइन में लाने की जरूरत है। और नब्बे परसेंट इस बिजनेस सक्सेस होने के लिए एक्साइटमेंट की जरूरत रहता है, उत्साह की जरूरत रहता है। तो उत्साहित रहना है, क्यों रहना है? Fastest growing business of twenty one century, best plan and best support system and earning will learning. पैसा भी कमा रहे हैं और सीख भी रहे हैं, चौबीस घंटे में पैसा आ जाता है, इसलिए हमें एक्साइटमेंट में रहना है पूरा पूरा। और बार बार असफल होने पर भी अपना उत्साह ना खोना ही सबसे बड़ी सफलता है। जैसे दशरथ मांझी कोई पैसे के लिए नहीं कर रहा था, कोई नाम के लिए नहीं कर रहा था, लगातार उसने अपने लक्ष्य फोकस किया।
है ना? चोपड़ा सर किसी उसके लिए नहीं कर रहे थे, कई बार उसमें असफल हुएंगे, गोल जो टारगेट बनाते रहेंगे वहां तक नहीं पहुंचते रहेंगे, नहीं चौदह साल क्यों लगता? हिमा दास पहले ही साल में अगर बन जाती पांच साल क्यों लगता? तो बार बार असफल होने पर भी अपना उत्साह ना खोना ही सबसे बड़ी सफलता होती है। और डर मुझे भी लगा फासला देखकर, पर मैं बढ़ता गया रास्ता देखकर, खुद ब खुद मेरे नजदीक आती गई मेरी मंजिल मेरा हौसला देखकर। जी, डर सभी को लगता है, ऐसा कोई भी काम नहीं जिसमें डर नहीं है, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो डरता नहीं है, लेकिन वो बढ़ते जाते हैं बढ़ते जाते हैं और एक टाइम आता है जब उनकी मंजिल उनके पास आ ही जाता है उनका हौसला देखकर। तो अब अगर आपको डर लग रहा हो या डर लगता हो इस बिजनेस के अंदर, तो आपके सामने प्रेजेंट है LDP five leadership development programme, जहां पर आप जाके अपने एनर्जी को बढ़ा सकते हो। जी, अगर अभी तक आपने नहीं विचार किया था तो मैं बताया कि लगातार हमें अपने गोल का पीछा करना है, लगातार सीखना है और लगातार मोटिवेट करना है, लगातार प्रोग्राम अटेंड करना है। डॉक्टर वाला मैं बताया तीन सेमेस्टर पढ़ लिया, चौथे में शादी में जा रहा हूं बोल दिया, तो क्या डॉक्टर बनेगा? आईएएस का परीक्षा है लेकिन वो बोल दिया कि नहीं सर पेट में दर्द हो रहा है, बनेगा? तो वैसे ही अगर आपको पहुंचना है डायमंड तक, डायमंड बनना है तो लगातार प्रोग्राम में जाना पड़ेगा। तीन बार तो कर लें सर, चौथे बार जाने की क्या जरूरत है? तो लगातार से आप आउट हो गए, लगातार Consistancy से आप हट चुके हो, और जब Consistancy नहीं रहेगा पत्ता भी हिलने वाला नहीं है। तो एलडीपी फाइव रायपुर में दो अक्टूबर को Atal Bihari Vajpayee auditorium medical college Raipur, Mekahar hospital के पास है, जहां पर आप जाके अपनी एनर्जी बढ़ा सकते हो, डर को दूर भगा सकते हो और विनर बन सकते हो, जीतने वाले लाइन में आ सकते हो। कुछ होने वाले को हटा के कुछ करना है ऐसा करके आप लाइन में आ सकते हो। तो थैंक यू वेरी मच, इतने देर तक बने रहे उसके लिए। आज का सेशन यहीं तक था। तो बहुत बहुत धन्यवाद इतने देर तक बने रहे उसके लिए, थैंक यू वेरी मच। और आज के सेशन को यहीं पर एंड करेंगे। जय हिंद, जय भारत।